बाइक और स्कूटर रिव्यूस देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल का भी आइकन तुरन दबाद जीएगा हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको जो है बजाज की नई अवेंजर स्ट्रीट 180cc का एक टिटेल वाकराउंड दोंगा और बजाज ने इसमें क्या-क्या निया दिया है वो सब आपको बताऊंगा इस वीडियो में तो अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो तुरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेए अब ही आप इसका एक डिटेल वाकराउंड देख रहे हैं ताकि आप इसका model जो है अराम से देख पाएं यह black color है और इसमें golden हलके golden color की stripes दी गई है जो की चमकती है उसमें glitter tribe का भी लगता है आपको जब आप इसको दिहान से देखेंगे तो यह देखिए यह है इसका wiser black color का है यह इसमें headlight है इसकी headlight में जो है आपको पांच LED वल्प दी गई है तो यह अच्छी बात हो जाती है क्योंकि बैटरी पर load जो है कम हो जाता है और इसका आपको जो है switch भी दिया जाता है अब बात करते हैं इसके आगे वाले tire की क्योंकि अब आपको जो है इसमें tubeless tires मिलते हैं लिखा भी हुआ है यहाँ पर और यह 91-90 का और 17 इंच का इसमें wheel दिया हुआ है यह है इसकी disc brake इसमें जो disc brake आप देखेंगे इसमें way brake ही नहीं दी हुई है लेकिन यह 260 mm की disc brake आपको दी गई है इसमें अब बात करते हैं इसके engine की इसका engine जो है 178.52 मलब 178.52 cc का engine दिया किया है जिसकी maximum power 15.5 PS at 8500 RPM है और maximum torque 13.7 Nm at 5500 RPM है यह जो है twin spark plug वाला engine है यह है इसका gear pattern इसमें twin spark plug दिया हुआ है twin spark से होता यह है कि आपका fuel का combustion जो होता है वो बढ़िया होता है और आपको mileage जादा मिलता है तो यह बात अच्छी रहती है और इससे आपको mileage भी बढ़िया मि आते हैं इसके side panel पर 180cc आपको जो है लिखा हुआ मिल जाता है और इसमें जो आगे वाला suspension है यह देखिए आगे वाला suspension जो है इसमें जो travel है इसका 130 mm है तो यह काफी comfortable आपको feel होगा और आपको चलाने में इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि गढ़्डे होगरा में का parents जो है इसमें एलंगी का सेटर दिया हुआ है तो यह भी काफी बढ़िया है यह देखिए लेकिन इसमें speedometer आपको पुराना वाला ही दिया हुआ है जैसे 150 में आता था यहां पे आपको trip meter, odometer मिल जाएगा यहां से आप सेट भी कर सकते हैं trip को यह Avenger की logo यहां पे आपको मि मिल जाती है देखने में यह काफी बढ़िया लगती है यह इसका जो है पास वाला स्विच है यह low beam high beam का यह indicator का है और नीचे horn का है और इस सेट जो है आपको एक kill switch मिल जाता है और LED DRL होने की वज़े से आपको यह highlight का भी bulb मिल जा स्विच मिल जाता है इसको आप जो off इंडिकेटर और बैटरी का भी इंडिकेटर आपको जो है इसमें मिल जाता है और जो है side side के इंडिकेटर भी यहाई पे आपको मिलते है यह जो इसका आप टैंक देख रहे हैं यह इसमें 13 लीटर का petrol टैंक दिया हुआ है और 3.8 लीटर का इसमें रिजर्व लगता है तो इसकी सीट देख रहे हैं काफी comfortable सीट है देख रहे हैं मैं जड़ा सा ही दबा रहा हूं तो कितनी अच्छी तरीके से दब रही है यह पिलियन बैकरेस्ट है इसमें आपको यह प्लास्टिक का दे दिया गए रबराइस्ट फील इसकी आती है यह काफी बढ़िया लगता है और इसके नीचे जो है metal का भी दिया हुआ है उपर जो है rubber चड़ी हुई है यह है इसके side के indicator side के indicators यह flexible है और इसमें जो है आपको bulb दिया जाता है इसका जो यह पीछे वाले जो shock absorbers हैं यह nitrox वाले हैं और आप इसको जो है set भी कर सकते हैं और पीछे वाला जो tire है इसका व यह silencer है और यह आप silencer cover देख रहे हैं यह foot rest है और इसमें जो है आप hook वगरा भी फसा सकते हैं जैसे आप travel कर सकते हैं तो पीछे hook फसाने के लिए भी दिया जाता है ताकि आप अपना सावान को जो है hook से फसा सकें यह indicator भी flexible है और इसमें भी bulb दिया है यह इसकी light है इसकी light T20 वाले model में जो है hello effect के बारे में सब कुछ बताया हुआ है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और hello effect के बारे में सब को जान सकते हैं यह इसका tire pressure मैं आपको दिखा रहा हूं ताकि आप जो है अगर bike को लें तो यही tire pressure maintain करके रखिएगा और जब आप हवा भरने जाते हैं कि आपको यही tire pressure भरना है ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा bike में mileage मिल सके यह इसका side stand है यह भी chrome में ही आता है यह सिर्फ अवेंज है और यह देखने में काफी बढ़िया लगता है एक नई चीज लगती है इसका जो लेगड आगे लगा होता है वो दो पीस में आता है एक इधर पीस लगता है और एक दूसरा पीस जो है अधर लगता है यह पूरा complete नहीं होता है यह देखिए यह है इसका हॉरन लेकिन आप जो है इसमें एक और हॉरन लगा सकते हैं जिसे air pressure वाला जो हॉरन आता है वो भी स्टॉल कर सकते हैं अब जो है इसके एनजन का बात करते हैं आप लोग सोचेंगे कि यह 180 है तो हो सकता है आपको इसमें पॉल्सर 180 वाला एंजन डिया हुआप तो ऐसी बात नहीं है इसमेंchine 180 cc वाला एंजन नहीं कर दिया हुआ है क्योंकि जो पल्सर 180 CC वाला इंजन है उसकी जो maximum power है वो 17.02 PS at 8500 RPM है और जो इसकी maximum torque है वो 14.02 Nm at 6500 RPM है जबकि इसका जो engine है उसकी maximum power मैंने आपको बता दी और उसकी maximum power और जो maximum torque है वो pulsar 180 CC वाले engine से कम है तो इसमें उसका engine नहीं दिया हो है और इस बाइक में जो एक सुधार किया गया है वो यह है कि पहले जो इसका switch था ignition वाला वो side panel पर आपको अराम से दिख जाता था तो आपकी bike को चोरी होने का खत्रा जो है रहता था लेकिन बजाज ने जो है इस बार उस पर काम किया है और उस switch को जो है अंदर कर दिया है side panel के इस side panel पर आप जो देख रहे हैं यहां पर आप अगर इसको खोलते था तो दिख जाता था ignition वाला तो वो बजाज ने काम किया है तो यह बढ़िया बात है इस bike में जो है पुरानी जो 150 CC आती थी उसमें जो है बस आपको headlight color और जो है पीछे की tail light चेंज मिलती है लेकिन इसमें आपको जो है digital meter नहीं मिलता है जैसा कि आपको street 220 या cruise street 20 में मिलता है तो मेरा कहना आपसे यह रहेगा कि अगर आप इस bike को लेने की सोच रहे हैं तो अगर आपका budget थोड़ा कम है तो आप रुख जाईए आप street 220 ही में लीजिए क्योंकि उसका जो आप digital meter है वो बहुत बढ़िया लगता है आपको देखने में तो आप वही bike लीजेगा अगर आपका budget थोड़ा कम है तो रुख जाईए थोड़ा बाद में ले लीजिएगा लेकिन वो काफी बढ़िया लगेगी आपको देखने में तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो और आप जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ल